हेलो गाइस, मैं hrishikesh roy, स्वागत करता हूं आपका एक और जबरदस्त और वैल्यूएबल वीडियो के साथ। देखो आज मैं आपको इस वीडियो के अंदर एक ऐसा ट्रिक सिखाने वाला हूं। ये खैर ट्रिक नहीं है, ये बहुत बड़ी चीज है जो कि एमबीए के लोगों को सिखाई जाती है, जो कि लाखों रुपए खर्च करके एमबीए स्कूल ज्वाइन करते हैं और उसके बाद उनका करोड़ों रुपए का पैकेज लगता है, क्योंकि उनके पास एक क्वालिटी होती है। ये क्वालिटी आज आपको एआई के टूल के थ्रू मिल जाएगा, आपको ज्यादा उस एमबीए बारे में सोचने की जरूरत ही नहीं है। देखो मैं ये नहीं कह रहा कि उनके स्किल आ जाएंगे आपके पास, उनके स्किल तो तभी आएगा जब आप प्रैक्टिस में रहोगे, लेकिन अगर आप इसको प्रैक्टिस भी करना शुरू कर दोगे ना तो आपको इतने बड़े बड़े एमबीएन्स की जरूरत नहीं है, आप शायद खुद काम कर जाओ। और मैं बात कर रहा हूं गाइस कि अगर आपके पास कोई बिजनेस है, कोई प्रोडक्ट है, कोई सर्विस है और आप चाहते हो कि आपका वो प्रोडक्ट या सर्विस बहुत ज्यादा बिकना शुरू हो जाए और बहुत ज्यादा प्रॉफिट में ले आए आपको, तो आपको सबसे पहले एक काम करना पड़ेगा, आपको पता करना पड़ेगा कि आपके उस प्रोडक्ट और सर्विस के लिए राइट, बिल्कुल प्रिसाइज ऑडियंस कौन सी है। सबसे ज्यादा राइट ऑडियंस को टारगेट कर लो गाइस, आपका प्रोडक्ट यूं बिक जाएगा, मतलब आउट ऑफ स्टॉक रहा करेगा। आप चाहे कुछ भी बेच रहे हो, आपकी परचून की दुकान हो या फिर आपका होलसेल की दुकान हो या फिर आप कपड़ा बेचते हो या फिर आप वाइपर बेचते हो, आप माइक बेचते हो, आप टीवी बेचते हो, आप एरोप्लेन बेचते हो, आपको सिर्फ ये पता करना है कि आपका राइट ऑडियंस कौन हो सकता है इस प्रोडक्ट के लिए, इस सर्विस के लिए। यही तो बड़ी-बड़ी कंपनियां करती है, यही तो बड़ी-बड़ी कंपनियां इतने बड़े-बड़े एमबीएन्स को लाके यही तो रिसर्च कराती है कि बताओ मेरे इस प्रोडक्ट के लिए राइट ऑडियंस कौन होगा, सर्वे करो जल्दी से और मेरे को डेटा लाके दो। और वही डेटा आज आपको ये एआई लाके देगा। मैं आपको बताऊंगा उस डेटा के लिए आपको क्या प्रॉम्प्ट डालना है और कैसे निकालना है। आपको एमबीए करने की जरूरत नहीं है, जो ये बताएगा आंख बंद करके उसको टारगेट करना शुरू कर देना। आई बेट ऑन इट, मैं गारंटी दे रहा हूं इस रिकॉर्डिंग वीडियो पे कि आप देखना आपका प्रोडक्ट यूं बिकेगा, यूं, चाहे वो आप फेसबुक की टारगेटिंग कर रहे हो, चाहे आप गूगल की टारगेटिंग कर रहे हो, पिंटरेस्ट में कर रहे हो, लिंक्डइन में कर रहे हो, बस खाली इस डेटा को फोकस करना, आपका प्रोडक्ट कुछ भी हो बिकना शुरू हो जाएगा। मैं आपको गारंटी दे रहा हूं। कैसे करना है प्रैक्टिकल पे आ जाते हैं, क्योंकि प्रैक्टिकल के बिना तो इस चैनल पे कोई फायदा ही नहीं है, क्योंकि मैं सारी चीजें जो आपको बताता हूं उसको राइट ऑन द स्पॉट दिखाने की कोशिश करता हूं। तो अगर आपको लग रहा है कि ये वीडियो जो है यही ढूंढ रहे थे आप और ये वीडियो आपकी लाइफ को कमाल तरीके से चेंज कर देगी, तो लाइक अभी कर दो और कमेंट में कुछ I love you शैल यू लिख के यार थोड़ा सा प्यार जताओ अपना, और तो फिर आगे मजा आएगा ना और भी बेहतरीन वीडियोस को डिलीवर करने में इस चैनल पे। तो देखो गाइस, मैं हूं अपने चैट जीपीटी में, और चैट जीपीटी एक एआई टूल है, आप लोगों को पता है, हम सब इसको यूज करते हुए आ रहे हैं मेरे चैनल पे, तो काफी टाइम से इस पे ही काम चल रहा है। मैं पूरी तरीके से डिपेंड हो गया हूं अपने एआई पे। मैं आपको भी बोल रहा हूं डिपेंड हो जाओ, फ्यूचर इसी का ही है, वरना गए काम से। सबसे पहले अगर आप इस चैनल पे नए हो तो मुझे बार बार बताने की जरूरत पड़ती है, I know that, क्योंकि बहुत सारे न्यू यूजर्स भी आते हैं ना, तो हो सकता है जो हमारे रिपीटेड यूजर्स हैं उनको बार बार ये समझने को मिल रहा है, तो आप स्किप कर दो, कोई बात नहीं। गाइस मैं क्रोम एक्सटेंशन का इस्तेमाल करूंगा यहां पर, जिसका नाम है A I P R M for chat GPT. ये सिर्फ और सिर्फ अभी तक फिलहाल ये क्रोम ब्राउजर पे चलता है, और वो भी डेस्कटॉप, ये ध्यान रखना, क्रोम डेस्कटॉप पे चलता है। मुझे कमेंट आया था, किसी ने कहा था कि उसने मोबाइल के एंड्रॉइड में इसको क्रैक कर लिया या कोई एक तरीका निकाल लिया जिसके अंदर कीवी ब्राउजर कुछ है, उसके अंदर ये मोबाइल पे भी चल जाता है, तो आप देख लो, वो मैं इतना डीपली रिसर्च करके मतलब उस चीज पे नहीं जा रहा हूं, बट ये क्रोम एक्सटेंशन है जो कि आपको चाहिए ही होगा। इसके बाद आपको क्या करना है, आपको सिंपल अपने चैट जीपीटी में आना है, और आपका चैट जीपीटी पहले ऐसे दिखता था जो अभी गया है, और उसके बाद आपका चैट जीपीटी ऐसा दिखना शुरू होगा। ओह, अब क्या पता मैं दिखा भी पाऊंगा, क्योंकि ये कह रहा है कि अभी इस पे बहुत हाई डिमांड चल रही है। देखो अब मेरा चैट जीपीटी कुछ ऐसा दिखता है, देख लो। तो अब ये जो A I P है, इसका चैट एक्सटेंशन इंस्टॉल करते ये पूरी कहानी आ जाती है। अब मैं आपको बता रहा हूं कि आपको क्या करना है। फॉर एग्जांपल गाइस, मैं एक बिजनेस को हाइपोथेटिकली मान लेता हूं कि मेरा क्या बिजनेस है। मान लेता हूं कि मैं digital marketing कोर्स, चलो हाइपोथेटिकल क्यों, रियल टाइम पे एग्जांपल लेते हैं। आप भी ट्राई करना, अगर आपका कोई भी बिजनेस है, कोई भी प्रोडक्ट है, कोई भी सर्विस है, आप इसको रियल टाइम पे ट्राई करना, आप देखना कि आप फैन हो जाओगे। मैं रियल टाइम पे ही चलता हूं, छोड़ो कि मैं कोई भी हाइपोथेटिकल सिचुएशन ले रहा हूं, मैं अपने digital marketing कोर्स को बेचना चाहता हूं इंडिया में। अब मुझे किस टाइप के ऑडियंस को टारगेट करना चाहिए फेसबुक में, किस टाइप के ऑडियंस को टारगेट करना चाहिए गूगल पे, ये सारा पता लगाना है। तो पता लगाने के लिए आइए चलिए मैं आपको ले चलता हूं। सिंपल आपको क्या करना है, आपको यहां पर जाना है, सर्च पे जाना है और यहां पर आपको सिंपल लिखना है बायर। जैसे आप बायर को लिखोगे ना, आपके पास इतने सारे प्रॉम्प्ट्स आ जाएंगे गाइस। आप देखो ये सारे प्रॉम्प्ट्स है, एक दो तीन चार पांच छह, ये छह प्रॉम्प्ट्स आ गए आपके पास, जो कि प्रीमेड है, आपको ना खुद से नहीं लिखना पड़ेगा, ए टू जेड प्रॉम्प्ट नहीं। आप सिर्फ एक काम करो, फर्स्ट टाइम ये बायर पर्सोना लेजेंड, इसको क्लिक करो। जैसे आप क्लिक करोगे ना, यहाँ पर ऑप्शन आ गया what does your business sell, मेरा बिजनेस क्या सेल करता है और आपका क्लाइंट कहां पर है, वेयर are your client. जैसे मैंने कहा था ना कि मैं digital marketing कोर्स सेल करता हूं और मेरा क्लाइंट कहां पर है, इंडिया में। तो एक बार लिख के देखते हैं फटाफट से। तो गाइस मैंने यहां पर लिख दिया है कि मैं digital marketing कोर्स सेल करता हूं और इंडिया में, एक डैश दिया है क्योंकि वहां पर भी एक डैश था जो कि इसका इनबिल्ट एक लेबल था, उसके अंदर डैश था, तो मैंने जो लगा कि मैं भी डैश दे दूं, मैं इसको आपको करके आप दिखा रहा हूं। अब देखो यहां पर क्या करना है, सिंपल, जैसे मैंने यहां पर digital marketing course hyphen India लिखा और मैंने इसको एंटर कर दिया। नाउ अब आप वेट करो कि ये आपको आपके बायर के बारे में कितना डेप्थ नॉलेज दे रहा है, जितना तो आपको भी नहीं पता था अगर आप सालों से इस बिजनेस में थे तो भी इतना डेप्थ नॉलेज नहीं था। तो गाइस नाउ अब आप देखो, सबसे पहले ये ना आपको डेमोग्राफिक्स दे रहा है। डेमोग्राफिक्स में जैसे नेम, इसने बाय डिफॉल्ट एक इंडियन नेम लिया है क्योंकि आपने इंडिया दिया है। ये कह रहा है कि ये सबसे बेस्ट आपके लिए एक you know buyer हो सकता है, अगर आप इसको टारगेट करोगे तो आपके चांसेस बहुत ज्यादा है कि आपका कोर्स सेल हो सकता है। डेटा पॉइंट्स और आंसर्स, नेम फॉर एग्जांपल कोई रोहित शर्मा है, एज 27, मतलब इस एज ग्रुप के लोग या इसके आसपास के ग्रुप के लोग ना आपके लिए सबसे बेस्ट ऑडियंस टारगेटिंग है। ऑक्यूपेशन उसका मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव होना चाहिए तो, तो और अच्छी बात है। एनुअल इनकम अगर आठ लाख है तो और अच्छी बात है, और अगर अनमैरिड है तो और अच्छी बात है, और फैमिली सिचुएशन अपने पेरेंट्स के साथ रहता हो तो अच्छी बात है, और कोशिश करना मुंबई महाराष्ट्र में बेचने की, ये सबसे ज्यादा आपके लिए कारगर एक टारगेट ऑडियंस है। इतना डिटेल में जस्ट थिंक ऑफ इट, नाम तक बता दिया है भैया, चलो मैं नाम को एक मान लेता हूं कि आपको वो डिस्क्रिप्शन देने के लिए समझा दिया है, बट अगर मैं आपको सही से बताऊं तो गाइस यही होता है बायर पर्सोना कि वो कौन से लोग हैं जो ये प्रोडक्ट को बाय कर सकते हैं। टेबल टू, अब देखो Rohit Sharma is a 27 year old marketing executive from Mumbai Maharashtra, he is unmarried and lives with his parents, his annual income is 8 lakh. Can you imagine? देख रहे हो? अब ये आपको दे रहा है कि आपको साइकोग्राफिक साइकोलॉजी, मतलब लोगों की साइकोलॉजी कैसी होनी चाहिए, उनको टारगेट करना चाहिए, जल्दी से देख लो। पर्सनल कैरेक्टरिस्टिक्स, क्या आप इतने डीप लेवल पे टारगेट करना चाहते हो तो जान लो। सबसे पहले कोई एम्बिशियस बंदा लो, क्रिएटिव बंदा लो, क्यूरियस, टेक सेवी, इंडिपेंडेंट और प्रोएक्टिव। अगर किसी में ये उसकी पर्सनालिटी है ना तो फटाफट से टारगेट करना स्टार्ट करो। अब आपको ये देखना है कि इस टाइप के कैरेक्टरिस्टिक्स वाले लोग कहां मिलेंगे, कैसे मिलेंगे, वो दूसरा रिसर्च है। पहले आपको पर्सोना तो मिल जाए कि किस टाइप की ऑडियंस, राइट ऑडियंस है, तो पहले तो वो देख लो। हॉबीज में क्या क्या होना चाहिए, वो क्रिकेट खेलता हो, मूवी देखता हो, वेब सीरीज देखता हो, ट्रैवल करता हो, रीडिंग करता हो और digital marketing ट्रेंड्स को फॉलो करता हो, मतलब reading about digital marketing trends. तो गाइस देख रहे हो, मतलब टाइप के हॉबी के बंदे अगर आपको कहीं मिल रहे हैं ना तो दबोचो और उसको अपना प्रोडक्ट पिच करो।
लाइक क्रिकेट ग्राउंड में जाओ, वहाँ पर पकड़ो लोगों को, जो वॉच मूवी देखते हैं उनको पकड़ो लोगों को, वेब सीरीज देखने वालों को पकड़ो, ट्रैवलिंग वालों को पकड़ो, और जो digital marketing ट्रेंड को फॉलो करते हैं, रीड करते हैं, उनको पकड़ो। इसके अलावा इंटरेस्ट किसमें रखते हैं? digital marketing में, सोशल मीडिया में, कंटेंट क्रिएशन में, SEO, SEM, email marketing, PPC वगैरह। पर्सनल एस्पिरेंट्स, उनके एस्पिरेशन क्या है? To become a digital marketing manager and work with the best in the industry. मतलब अब देखो उसका एस्पिरेंट क्या है गाइस, देख लो, मतलब यहाँ से आपको आइडिया लगेगा कि आपको मार्केटिंग कैसे करनी चाहिए। एस्पिरेशन उसकी बता दी, एस्पिरेशन क्या होता है कि वो क्या चाहता है। अब यहाँ से आपको एक आइडिया मिल गया कि अगर आप किसी को ये दिखा देते हो कि आप उसको digital marketing मैनेजर बनने में हेल्प कर सकते हो, तो गाइस इसका मतलब आपका मैसेज क्लियर आपको सेल लाके दे सकता है। बस आपको इसमें काम करना है कि आप digital marketing मैनेजर बना सकते हो, इस मैसेज को कितना लाउडली लोगों तक पहुँचा सकते हो। अगर आपने ये पहुँचा दिया तो वो बंदा आपके कोर्स को ले सकता है। प्रोफेशनल गोल्स क्या है उसके? Gain expertise in digital marketing, learn new skills and techniques, apply them to his work. उसे अपने काम में digital marketing के स्किल्स और टेक्निक्स को अप्लाई करना है। क्या वो अप्लाई कर पाएगा? जल्दी से मैसेज भेजो, बढ़िया सा मैसेज बनाओ एज अ प्रमोशनल मटेरियल या as a you know ad copies, जिसके अंदर ये टारगेट करो कि टारगेटिंग तो कर ली, ये बताने की कोशिश करो कि वो आराम से इस स्किल को गेन कर सकता है हमारे इस कोर्स के थ्रू, जिससे वो इसको अपने काम में अप्लाई कर सकता है। क्या पता वो ऑलरेडी digital marketing में है या किसी मार्केटिंग में है, या फिर उसको digital marketing अप्लाई करना है अभी तक नहीं आता है। तो आप क्लियर एक मैसेज बनाओ, प्रमोशन एड कॉपीज बनाओ और उसको बताओ कि ये सारी चीजें करो भाई करो, मैं यहाँ पर आपको इस कोर्स में दे सकता हूँ। पेन, सबसे बड़ी बात, उसका पेन ढूंढो गाइस कि वो किस चीज से जूझ रहा है, उसका दर्द ढूंढो। Time management, financial constraint, staying updated with the latest trends and technologies. मतलब उसका पेन ये है कि वो टाइम को मैनेज नहीं कर पा रहा है, किस तरीके से सीखे उसको बताओ यार हमारा जो कोर्स है ना वो ऑनलाइन है, जब मर्जी देख सकते हो, टाइम का कोई कंस्ट्रेंट नहीं है। फाइनेंशियल कि उसको ना काफी ज्यादा फाइनेंस का इशू होगा इस टाइम पे, तो आपका कोर्स का प्राइस उस तरीके से रखना है ताकि वो बाय कर सके, मतलब आपका ऑडियंस बाय कर सके। और staying updated with the latest trends and technologies, कि वो लेटेस्ट अपडेट और टेक्नोलॉजीज के साथ ना इतना अपडेटेड नहीं रह पाता है, इस टाइप के ऑडियंस को टारगेट करो, ये उसका पेन है। आप बोलो यार अपडेट रहने की जरूरत नहीं है, हमारे जो न्यूज़लेटर्स हैं वो आपको अपडेट करते रहेंगे। Need high quality affordable digital marketing courses that can provide hands on experience. एक तो क्वालिटी चाहिए और उसकी नीड बता रहा है ये, और अफोर्डेबल बना दो कोर्स, आपका काम हो गया। ड्रीम्स उसे क्या होंगे? To be recognised as an expert in the digital marketing field and achieve financial stability. Guys पढ़ लो यार, मैं तो हैरान हूँ कि इतना डिटेल में कंसल्टेशंस हम प्रोवाइड करते थे अपने क्लाइंट्स को। अब ये अगर आ गया तो हमें कोई पे करेगा? हम करते थे इस चीज को क्योंकि हम एक्सपर्ट्स हैं जो कि एक्सपीरियंस लेके हम प्रोडक्ट्स की जो मार्केटिंग स्ट्रेटेजी है वो प्लान करते थे। देखो मैं अपना पोल खोल रहा हूँ गाइस, हम कंसल्टेशन फीस लेके ये सब करते थे, आप लोगों को फ्री में प्रोवाइड कर दिया मैंने कि देखो मैंने अपना कंपेटिटर जनरेट किया, मतलब जनरेट मतलब चैट जीपीटी मैंने जनरेट नहीं किया, लेकिन मैंने ये प्रॉम्प्ट खुद निकाला और आपको दे दिया। आपको मेरे कंसल्टेशन के लिए पे करने की जरूरत नहीं, आप डायरेक्टली ना इससे पता कर लो कि आपका प्रोडक्ट कहाँ बिकेगा, कैसे बिकेगा, कैसे टारगेट करना है, किन लोगों को टारगेट करना है, किस मैसेज के साथ टारगेट करना है, क्या उनका you know नीड है, क्या उनका पेन है, क्या उनके एस्पिरेशंस हैं, इन सबको ध्यान में रखो, प्रोडक्ट का प्रमोशन बनाओ और मार्केटिंग करना शुरू करो and your job is done. तो इस तरीके से आपका ये काम चलता है। अब देखो फोर, शॉपिंग बिहेवियर, उन लोगों को पकड़ो जिनका शॉपिंग करने का आराम से बजट जो है 20 से पचास हजार का शॉपिंग करने का होता है और हर छह महीने में वो शॉपिंग कर लेते हैं, खासकर ऑनलाइन शॉपिंग करना पसंद करते हैं। और ऑनलाइन बिहेवियर का जनरली क्या रहता है कि वो कोर्सेज ऑनलाइन को रिसर्च करते हैं, प्राइसेस कंपेयर करते हैं अपने किसी भी प्रोडक्ट को लेने से पहले, रीड रिव्यूज, रिव्यू जरूर पढ़ते हैं, डेमो जरूर देखते हैं, डेमो वीडियोस, इस टाइप के जो ऑनलाइन बिहेवियर है ये आपके लिए राइट ऑडियंस टारगेटेड हो सकता है। और सर्च टर्म, वो गूगल पे ज्यादातर जाके ये टर्म लिखते हैं। अगर आप गूगल टारगेटिंग कर रहे हो ना गाइस, इन टर्म्स को फोकस करो, your job will be done. Preferred brands उनका क्या क्या होता है, उडेमी में वो काफी ज्यादा जाते हैं, Coursera, simply learn, upGrad, digital Vidya, ये सब वो जरूर जाते हैं to find their digital marketing courses. Can you imagine guys, इतना डिटेल में अगर आपके पास ये डेटा है, आपको सिर्फ फेसबुक पे जाके ये डालना, बाकी काम फेसबुक कर लेगा। खाली आपको एड कॉपीज में ध्यान देना और एड कॉपीज में मैसेज क्लियर रखना है, जो कि मैंने बताया कि वो क्या चाहता है, उसके एस्पिरेशन को अपने आप एड कॉपीज में दे दो, अपने आपका काम हो गया। आप पैम्फलेट में अपना वो एस्पिरेशन दे दो कि उसका एस्पिरेशन आप पूरा कर सकते हो, जो वो चाहता है, जो वो ड्रीम कर रहा है, आप उन राइट ऑडियंस में वो पैम्फलेट बंटवा दो, आपका काम हो गया। तो इस तरीके से गाइस बायर पर्सोना आपको हेल्प करता है आपके राइट ऑडियंस तक अपनी ब्रांडिंग करने में। And this is what today my purpose to give you. ये मेरा पर्पस था कि आज मैं आपको बायर पर्सोना के ऊपर काम सिखाऊं, क्योंकि बायर पर्सोना एक ऐसी चीज है दोस्त जिसके बिना ना कोई भी बिजनेस, चाहे आप जितना मर्जी अच्छा शोरूम बना लो, जितना मर्जी अच्छा वेबसाइट बना लो, अगर आप अपने ऑडियंस तक और खासकर राइट ऑडियंस तक अपना टारगेट नहीं कर पाए, अपना प्रोडक्ट नहीं बेच पाए ना, तो गाइस आपका प्रमोशन का इतना खर्चा हो जाएगा जिसका जो रिटर्न है ना वो उतना भी नहीं होगा जिससे आप प्रॉफिट में रहोगे। मतलब आप खर्च करे जा रहे हो उन लोगों पे जो आपका ऑडियंस नहीं है, जो आपका प्रोडक्ट बाय नहीं करना चाहते, आप उन लोगों पे खर्च ही किए जा रहे हो। इतना कर दिया, इतना कर दिया कि बाद में पता लगा यार ये तो कोई रिटर्न ही नहीं आया, चलो धंधा बंद करते हैं, बिजनेस बंद करते हैं। मैक्सिमम बिजनेस इसलिए बंद होता है क्योंकि उनको राइट ऑडियंस टारगेटिंग नहीं आती है। And I want that not to happen with you. तो आज के इस वीडियो का पर्पस यही है, लाइक करके कमेंट करके बता देना वीडियो कैसी थी और टॉपिक कैसा था और वैल्यू कैसी थी। अगर आपने बता दिया तो शायद मैं मोटिवेट रहूंगा और शायद वीडियो ऐसे ही कंटिन्यूअसली लाइफ टाइम चलते रहेंगे जो कि आपकी लाइफ में वैल्यू भरते रहेंगे। मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गाइस जल्दी से बढ़िया सा कमेंट करके मुझे इंस्पायर कर दो एंड मिलते हैं, बाय।